Smart city Surat Surat Citylink BRTS. जैसा कि आपको पता होगा कि 26 जनवरी 2014 से सूरत में सिटी बस बीआरटीएस चालू हुई है और आज तक बहुत से उतार चढ़ाव के बाद आज कुछ छिहत्तर बसों का सिटी से बाहर होना बहुत ही गौरव की बात है। पूरे नौ साल तक ये बसों ने सर्विस दिया है यहाँ पे। हालांकि कुछ बसें पहले आई थी, बाईस चौबीस बसें जो दो तीन साल चलने के बाद पचास बसें फिर मंगाई गईं। ये पूरी बसें अपने कार्यकाल में बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं। कोई बस थाने में जमा हुई तो कोई बस कोरोना के चलते बंद हुई, लेकिन फिर भी अपने पूरे जीवन काल को पूरा करते हुए ये बसें आज म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा इनको घोषित किया गया है कि ये बसें अब रोड पर चलने के योग्य नहीं हैं। इसके चलते इनको बाहर किया गया है। और आज तक आपने इन बसों में सफ़र किया और अब ये बसें आपको सफ़र करने के लिए नहीं उपलब्ध होंगी। बीआरटीएस की शुरुआत के इतिहास में जब सबसे पहले बीआरटीएस चलना रोड पर चालू हुई तो पब्लिक का बहुत अधिक विरोध हुआ और कुछ पब्लिक ऐसी थी जो रोज़मर्रा कमा के खाने वाली थी, जैसे रिक्शे वाले, टैक्सी वाले, इन्होंने बहुत खुलकर विरोध किया सिटी बस बीआरटीएस का। लेकिन सिटलिंग भी अपने नागरिकों को, पब्लिकों को सस्ती और सुगम सुविधा प्रदान करने के लिए वचनबद्ध थी। इसके चलते ये बसें चलती रहीं और आज ये हाल है कि सूरत सिटी में हज़ार बसें दौड़ रही हैं और ये वो बसें हैं जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया है। इनकी विदाई होने के लिए तैयार हैं ये। अब ये बसें यहाँ से निकल जाएंगी। अपने जीवन काल में बहुत से उतार चढ़ाव को देखते हुए ये बसें अब बाहर जा रही हैं। ये कंपनी पूना की कंपनी थी, प्रसन्ना पर्पल, जिनमें कभी-कभी सीजीएम और सुपरवाइज़रों की नोक-झोंक, ड्राइवरों की नोक-झोंक होती रही। लगभग अपने पूरे जीवन काल में चार बार स्ट्राइक हुई यहाँ पर। ड्राइवर अपने अधिकारों की मांग करते हुए कंपनी के सामने प्रस्ताव रखा। कुछ प्रस्तावों को माना भी गया और कुछ प्रस्तावों को दरकिनार किया गया। तो मित्रों, ये रहा बीआरटीएस।